ओके बच्चों, in part number two how is the Rajya Sabha formed, upper house किस तरीके से बेटा अपर हाउस वर्क करता है, उसका फॉर्मेशन पहली बात तो बनता कैसे है कि the elected members of the legislative assembly of each state elect the members of the Rajya Sabha. Her state elect विधानसभा में से बेटा जो है वो इलेक्टेड मेंबर्स जो है राज्यसभा के लिए भेजे जाते हैं। There are the 250 members in the Rajya Sabha, total 250 members होते हैं। Out of them 238 are elected, उसमें से 238 मेंबर्स बेटा इलेक्टेड होते हैं और पर्टिकुलरली 12 मेंबर्स जो हैं वो nominated by the president, president के थ्रू नॉमिनेट किए जाते हैं। ये जो पर्टिकुलरली 12 मेंबर्स है बेटा, ये 12 मेंबर्स जो है अलग अलग तरीके के, मतलब ये मेंबर्स वो लोग हैं बेटा जिन्होंने देश के लिए बहुत अच्छे काम किए हैं, जिन्होंने लाइफ टाइम इस तरीके का वर्क किया है, बहुत सारा सोशल वर्क किया है, या फिर अपनी फील्ड के अंदर इन्होंने देश को मतलब गौरव दिलाने वाला काम किया है, फिर चाहे वो स्पोर्ट्स हो, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो, बराबर एजुकेशन डिपार्टमेंट हो, या फिर एक तरीके से देखा जाए तो एंटरटेनमेंट डिपार्टमेंट हो, बहुत सारे एक्टर्स हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्स पर्सन हैं बेटा जिनको कहीं ना कहीं प्रेसिडेंट के थ्रू बेटा ट्वेल्व मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है। तो टू थर्टी एट जो है इलेक्टेड होते हैं और ट्वेल्व मेंबर्स सिलेक्टेड होते हैं। The Rajya Sabha is the permanent house. Rajya Sabha को परमानेंट हाउस माना जाता है बेटा, क्यों? क्योंकि वो कभी भी कम्प्लीटली डिजॉल्व होती नहीं है। उसके वन थर्ड मेंबर बेटा एवरी टू इयर्स के बाद रिटायर्ड होते हैं, तो उतने ही वन थर्ड मेंबर जो है एवरी टू इयर्स के बाद चूज़ होके आ जाते हैं। और सिक्स इयर्स का टाइम पीरियड होता है, जैसे लोअर हाउस का फाइव इयर्स का टेनर होता है, वैसे ही राज्यसभा का सिक्स ईयर का टेनर होता है बेटा, लेकिन ये फिर भी कभी भी कम्प्लीटली डिजॉल्व नहीं होती है। It never get dissolve completely. One third of the member of Rajya Sabha retire every two years after complement completing their six years terms and the new members are inducted. The Rajya Sabha represent the state of our country. The Rajya Sabha also can uh, proposes a bill. It is important to have the concerns of the Rajya Sabha before passing any bill. Clear? Lok Sabha के अंदर बेटा, क्योंकि फर्स्ट हाउस तो हमारा मेनली लोकसभा ही है, first reading, second reading, third reading सारी प्रोसेस होने के बाद एक बिल जो है वो राज्यसभा को भेजा जाता है बेटा थर्ड रीडिंग के बाद। राज्यसभा भी उस बिल के ऊपर बेटा डिस्कशन करती है और उसके बाद जब राज्यसभा उसको पारित करती है बेटा, पास आउट करती है, तभी वो प्रेसिडेंट तक पहुंचता है और प्रेसिडेंट उस पर सिग्नेचर करते हैं, तब जाके बिल एक्ट में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पे राज्यसभा का कंसर्ट बहुत ज़रूरी हो जाता है। The houses of the parliament review the bill passed by the Lok Sabha. Thus the role of Rajya Sabha is very important. The person who preside over the session of the Rajya Sabha is known as the chairman. जैसे लोकसभा के अंदर जो है बेटा प्रिसाइडिंग पर्सन है वो स्पीकर कहे जाते हैं। वैसे ही राज्यसभा के अंदर जो है उस सेशन को चलाने वाले जो पर्सन होते हैं उनको चेयरमैन करते हैं और हमेशा राज्यसभा के चेयरमैन जो है वो डिसाइडेड होते हैं, यानी कि जो देश के वाइस प्रेसिडेंट होते हैं बेटा, स्पीकर तो इलेक्ट होके आते हैं, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट जो है राज्यसभा के अंदर बेटा जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं हमारे देश के, वही हमेशा चेयरमैन बनते हैं। The vice president of India act as the chairman of the Rajya Sabha. Okay, तो ये समझने वाली बात है यहाँ पे। तो डिसाइडेड होता है हमेशा लोकसभा में स्पीकर उन्हीं के मेंबर्स में से चीज चूज होके आते हैं, इलेक्ट होके आते हैं, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट ही हमेशा राज्यसभा के चेयरमैन बनते हैं। अब यहाँ पे हमको एक बहुत अच्छा सा पिक्चर दिखाया है असेंबली का कि देखो कैसे क्वेश्चनिंग आवर चल रहा है, डिस्कशन हो रहा है, जो आंसरेबल मिनिस्टर्स हैं वो आंसर दे रहे हैं, जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है वो उनसे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, जो स्पीकर है वो उनकी बातों को ध्यान से सुन रहे हैं। क्लियर? तो इस पिक्चर के थ्रू हम समझ सकते हैं, ऊपर टाइटल लिखा हुआ है बेटा कि question hour session in the parliament. When the parliament is in the session at the beginning of the day, the time for the question hour is decided upon. Her day का बेटा क्वेश्चन आवर डिसाइडेड होता है कि आज कौन से सब्जेक्ट के ऊपर काम किया जाएगा, तो उससे रिलेटेड सारी जो है जानकारी निकाली जाती है बेटा। क्वेश्चनिंग आवर स्टार्ट होता है क्योंकि जो आंसरेबल मिनिस्टर हैं उनको सेटिस्फाइड आंसर देने होते हैं, इसलिए उनको पूरी तैयारी के साथ पार्लियामेंट में आना पड़ता है। During the question hour the member of parliament ask the question to gather the information on the working of the government. This is how the parliament control the executive. इसी वजह से हम कह सकते हैं कि पार्लियामेंट जो है बेटा वो एग्जीक्यूटिव बॉडी को, उसके कामकाज को कंट्रोल करती है। क्यों? क्योंकि इन्हीं क्वेश्चनिंग आवर के टाइम पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स के बारे में एक तरीके से देखा जाए तो गवर्नमेंट का ध्यान जाता है। कुछ लूपहोल्स ले गए हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है कि through the medium of the questioning member draw the attention to the government toward its loopholes. जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है बेटा वो गवर्नमेंट का ध्यान उस तरफ ले जाते हैं कि कहाँ पे कमी रह जा रही है, कहाँ पे गलतियाँ रह जा रही हैं। In this way the government comes to know about the view and opinion of the people through their representative. और इसके थ्रू हम कह सकते हैं बेटा कि जो गवर्नमेंट है वो उनके ओपिनियंस, उनके व्यूज़ जो है बेटा वो आ, वहाँ पे डिस्कस होते हैं, सबकी बातों को ध्यान में रखा जाता है और उसके बाद जो है बिल पास होता है। It is an important responsibility to the members of members to question the government. The opposition party play a major role in the effective administration of a democracy. बराबर, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की बेटा रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो क्वेश्चन आवर के टाइम पे बेटा उस तरीके के मुद्दों को उठाए जहाँ पे एक तरीके से देखा जाए तो जो सिटीजन्स है, जो नागरिक है बेटा, उनकी तकलीफों को, को तकलीफ़ों की तरफ, समस्याओं की तरफ पार्लियामेंट का ध्यान जाए। ऑपोजिशन पार्टी जो है बेटा मेजरली डेमोक्रेसी में एक ग्रेट रोल प्ले करती है। अगर ऑपोजिशन पार्टी मजबूत नहीं होगी बेटा तो जो रूलिंग पार्टी है वो अपनी मनमानी करेगी। तो ऑपोजिशन पार्टी का यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है, उनका दायित्व तो बढ़ जाता है कि वो रूलिंग पार्टी को कुछ भी गलत करने से या गलत लॉज बनाने से रोके। It's highlight the loopholes in the policies and program of the government. The person who preside over the session in the Lok Sabha is known as the speaker. बराबर, लोकसभा का सेशन जो प्रिस्क्राइब करते हैं बेटा उनको स्पीकर कहा जाता है। President is the most important the integral part of the parliament. President जो है वो पार्लियामेंट का बहुत ही मोस्ट इंटीग्रल पार्ट माने जाते हैं। A bill that is passed by both the houses can become a law only after his signature. कोई भी बिल जो है बेटा प्रेसिडेंट की सिग्नेचर के बिना एक्ट में कन्वर्ट नहीं हो सकता है, इसीलिए प्रेसिडेंट जब उस पर सिग्नेचर करते हैं तो बिल जो है एक्ट में यानी कि कानून में तब्दील हो जाता है। He has the power to decide about the meeting of the parliament and announces the completion of session two. बराबर, उनके पास ये पावर होता है कि वो जो है मीटिंग को है जो है डिसाइड करते हैं, जॉइंट सेशंस बुलाते हैं। अगर दोनों हाउसेस के बीच में किसी भी तरीके के कन्फ्लिक्ट हैं, कोई डिस्प्यूट्स हैं, किसी बिल के रिगार्डिंग कोई इस तरीके की प्रॉब्लम्स है, तो इन जॉइंट सेशन में बेटा उनके बारे में सोचा जाता है और एक तरीके से देखा जाए तो उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लाने के बाद बिल को पास किया जाता है। ओके, तो बहुत अच्छा सा चैप्टर था, छोटा सा था लेकिन बहुत बढ़िया चैप्टर था बेटा। तो हमने देखा कि कैसे हमारी पार्लियामेंट्री बॉडी जो है बेटा वो अच्छे से काम करती है। ओके, यहाँ पे बहुत प्यारा सा लोकसभा का पिक्चर दिया हुआ है, आप देख सकते हो। मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है, स्पीकर्स बैठे हुए हैं। ओके, हम कुछ गार्ड्स देख सकते हैं, वहाँ पे गार्ड भी होते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि पार्लियामेंट में बड़ा हल्ला हो जाता है बेटा, है ना। ऐसा नहीं कि हमारे ही देश में कई बार हुआ है, सभी देशों में होता है। कभी-कभी तो डिस्कशन इतना ज़्यादा अग्रेसिव हो जाता है कि चप्पल जूते और मार पिटाई भी होने लगती है। तो ये जो गार्ड्स होते हैं बेटा, ये हमेशा वहाँ पे प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं मेंबर्स को। ओके, तो बहुत ही छोटा सा प्यारा सा चैप्टर था बेटा, जो हमने एक तरीके से सिर्फ इन्फॉर्मेशन जानकारी के लिहाज से इन चैप्टर्स को हम पढ़ रहे हैं। Okay, thank you.